दोस्तो यदि आपको 32 जिन्द का SMART TV लेना है तो मार्केट में बहुत सारा TV और रेडी उपलबाद है और मैंने बहुत सारा TV कारी भीवी किया है अपने चैनल पर आप जाको देख सकते हैं लेकिन दोस्तो कई से लोगों का सवाल था जो यह आई फालकन वाई TCL वाला जो बति सिंच का TV है आखिर यह TV कैसा है 10,000 में मिल रहा है तो क्या हम इसको पर्चेस कर सकते हैं या तो फिन नहीं कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में सभी जनकारी देता हूँ यह TV कैसा है कैसा नहीं है दोस्तो सबसे पहले बात करेंगे इसके डिस्पले की जैसे की 32 इंच के टीवी में होता है 1366 गुरे 766 वाला डिस्पले साथी में 60 होस का रिफ्रेश रेट है जो की नूर्मल सभी टीवी में होता है लेकिन दोस्तो जो इसका बराइटने से काफी ही ज्यादा कम है 260 निट्स पिक बराइटने से है तो बराइटने स्थोड़ा कम है मज़ा नहीं आएगा लेकिन डिस्पले ठीक ठाक है मज़दार है दोस्तो यह टीवी आपको आउट बक्स एंडराइट 11 पर देखने को मिलता है यह टीवी के तोर पर देखा जाए तो लेटेस्ट ही है इसमें आपको आरजिवी के इंटर्नल स्टोड़ेश साथ ही में एक दिवी का रेम भी देखने को मिलता है और मैं कहूँगा रेम स्टोड़ेश में भी ठीक ही और एंडराइट 11 भी ठीक ही ठाक है इस टीवी में आपको 248 के डॉल स्पीकर देखने को मिलता है इस पीकर थोड़ा लाउडनेस है लेकिन वही यदि 50 से उपर इसका भोलियम ले जाएंगे तो काफी ज़़ा फटला फटला टाइप के आवाज आएगा तो थोड़ा इस पीकर क्वालिटी उतना मज़दार भी नहीं है लेकिन मैं कोंगा ठीक ठाक है यार दोस्तो यदि इस टीवी के रिमोट की बात किया जाए तो इसका ये रिमोट डिजाइन तो ठीक ठाक है मतलब लोग के मामले में ठीक ठाक है परन्तु उतना मज़दार भी नहीं है जितना की रेडमी ओगरा के टीवी का जो रिमोट होता है यदि पोर्स की बात किया जाए तो इस टीवी में आपको एक USB पोर्ट दो HDMI पोर्ट हेरफोन जाए के भी उगरा देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों पोर्ट के मामले में कमी किया गया है आप भी समझ सकते हैं एक USB पोर्ट से क्या होने वाला है कम से कम दो USB पोर्ट देना बनता था बहले यह DMI पोर्ट एक देता USB दो देता तो एक मज़ा भी आता लूक और डिजाइन की बात किया जाए तो डीसेंट है कोई ज्यादा समार्ट भी नहीं है और खराब भी नहीं है अब दोस्तों अभी इसका पराइज है 95 रुपे तो क्या यह 95 रुपे में खरिदने लाइक है या तो फिन नहीं है सबसे बड़ी बात तो यहीं है दोस्तों मैं आपको केलियर बता दूँ यदि आप इसको 95 सौ में खरिते हैं तो इससे अच्छा आप साउमी के टीवी को पर्चेस कर सकते हैं ओ एक बरान का टीवी है और ओ एक अच्छा का सारी जल्ट मेरेटा है क्वालिटी भी इससे थुड़ा बेहतर रहता है तो मैं इ आप साउमी के टीवी को पर्चेस कर सकते हैं परन्तु इसको पर्चेस बिल्कुल भी मत किजिएगा